Hello friends, आज हम बनाएंगे Amul Butter जैसा butter और वो भी सिर्फ एक मिनट में। तो फ्रेंड्स, इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कांच का बाउल लिया है। आप चाहें तो कोई स्टील का कटोरा वगैरह भी ले सकते हैं। अब इसमें मैं ले रही हूँ गाय का देसी घी। मैं यहाँ पर चार चम्मच घी ले रही हूँ फ्रेंड्स। जितना आप butter बनाना चाहें उसके अकॉर्डिंग आप घी ले लीजिए। अब हमने घी ले लिया है, ये ऑलरेडी थोड़ा पीले रंग का है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक चुटकी नमक और थोड़ी सी हल्दी, ताकि हमारे butter का कलर बिल्कुल रेडीमेड Amul Butter जैसा आ जाए। फ्रेंड्स, नमक हमने इसलिए डाला है क्योंकि Amul Butter थोड़ा सा सॉल्टी होता है। अब इसमें मैं डालूंगी चार से पाँच आइस क्यूब्स। आइस क्यूब डालने के बाद फ्रेंड्स, इसे हम चम्मच की मदद से ही हिलाएंगे। इसे अच्छे से हम मिक्स करते जाएंगे, एक तरह से हमें इसे फेंटना है। फ्रेंड्स, इसमें हमें किसी भी मशीन की ज़रूरत नहीं है, कोई भी हैंड विस्कर की भी ज़रूरत नहीं है। सिर्फ एक मामूली से चम्मच से एक मिनट तक हम इसे फेंटेंगे और आप देखेंगे कि butter बहुत ही आसानी से हमारा बन जाएगा। फ्रेंड्स, जब ये butter हमारा बनना शुरू हो जाएगा, आप देखेंगे इसका कलर बिल्कुल चेंज हो गया है और आप टच करके देख सकते हैं बिल्कुल इसकी कंसिस्टेंसी बाज़ार जैसे Amul Butter जैसी आई है। फ्रेंड्स, इसे मैं एक साइड रख रही हूँ और इसे प्रॉपर शेप देने के लिए मैं इस तरह का स्क्वायर या रेक्टेंगुलर कोई भी आप छोटा सा बॉक्स ले लीजिए या फिर जिसमें आप butter डालते हैं वही ले लीजिए और इसमें हम फॉयल पेपर या butter पेपर लगाएंगे। इसके बाद हमने जो butter रेडी किया है उसमें से सारी बर्फ़ के टुकड़े हम निकाल देंगे। और अब ये जो butter हमारा रेडी हुआ है इसे हम कंटेनर में डालकर अच्छे से इसे प्रेस कर देंगे और बॉक्स का ढक्कन लगाकर हम इसे फ्रिज में सेट होने के लिए रख देंगे। पाँच दस मिनट में ही ये अच्छे से सेट हो जाएगा और आप चेक कर सकते हैं ये बिल्कुल हमारा Amul Butter जैसा बनकर रेडी हुआ है। टेस्ट में भी ये बहुत ही अच्छा बना है फ्रेंड्स। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसे घर पर और कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा कि आपको ये कैसा लगा। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैं आपको कट करके दिखा रही हूँ कितना अच्छा ये हमारा बनकर रेडी है। कोई बता ही नहीं सकता कि ये मार्केट से हमने लिया है या फिर घर पर बनाया है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.